द ग्रेट खली और जिंदर महल से भी पहले लेट नाइन्टीज में WWE में एक Indian Origin Wrestler हुआ करते थे। ये कहानी है उस First Indian wrestler की। ये कहानी है Tiger Ali Singh की। कैसे Tiger Ali Singh आए WWE में? क्या आप जानते हैं कि 1997 से 2002 तक लगभग पांच साल वो WWE में थे? क्या हुआ था जब undertaker और Tiger Ali Singh आमने सामने आए थे? क्या WWE में उनके साथ ना इंसाफी हुई है? क्या wrestling करते वक्त उन पर जानलेवा हमला हुआ? और कब रेसल किया उन्होंने अपना लास्ट मैच? जानेंगे इन सारे सवालों के जवाब आज के इस वीडियो में। Tiger Ali Singh का असली नाम है गुरजीत सिंह हंस और उनका जन्म हुआ था मार्च 9, 1971 में Canada में। उनके पिता Tiger Jeet Singh भी एक प्रोफेशनल रेसलर है। Tiger Ali Singh को जब WWE ने जनवरी 1997 में साइन किया था तो टोरंटो के स्काई डोम में एक बड़े प्रेस कॉन्फ्रेंस के साथ साइन किया गया था। इसे एक बड़ी न्यूज के रूप में पेश किया गया था। बस 26 साल की उम्र में ज्वाइन होते ही उनके करियर का सबसे बड़ा और इकलौता सक्सेस उन्हें मिला। अप्रैल 1997 में ओवन हार्ट को हराकर उन्होंने Kuwait Cup जीत लिया। इसे दिखता है कि WWE उनके लिए कुछ बड़ा सोच रहा था। अप्रैल 21, 1997 के रॉ पर Tiger Ali Singh ने अपना इन रिंग डेब्यू किया। यहाँ साढ़े चार मिनट के मैच में उन्होंने सैल्वेटोर सिंसियर को हरा दिया। इंटरेस्टिंग चीज है कि अब तक इंडिया एंगल नहीं आया था। यहां तक कि जेआर ने कमेंट्री पर कहा कि Tiger Ali Singh को देखकर Canada के फैंस एक्साइटेड होंगे। सितंबर में यूके के special event one night only पर Tiger Ali Singh ने लीफ कैसिडी को हराया। जी हाँ, वही लीफ कैसिडी जो आगे जाके एल स्नो बने। यहाँ अपने पिता के साथ वो रिंग में आए और मैच से पहले उन्होंने एक प्रोमो भी कट किया। उन्होंने कहा कि वो एक प्राउड एशियन कनेडियन है। उन्होंने ये भी कहा कि बच्चों को ड्रग्स से दूर रखना चाहिए। जो भी है, इंटरेस्टिंग है कि उनके पिता Tiger Jeet Singh ने भी पंजाबी में एक प्रोमो कट किया। फैन रिएक्शन हम्म ठंडा था। इसके बाद Tiger Ali Singh टीवी से गायब हो गए। WWE ने उन्हें अपनी wrestling इंप्रूव करने के लिए अपने डेवलपमेंटल टेरिटरीज में भेज दिया। इसके बाद Tiger Ali Singh हमें नजर आए फरवरी 2 1998 के रॉ पर एक वीडियो में। यहाँ वो एक अमीर आदमी के गिमिक में दिखे। उन्होंने कहा कि वो दुनिया के सबसे ग्रेटेस्ट फाइटर बनना चाहते हैं। ये भी बताया गया कि उनका नाम उनके पिता Tiger Jeet Singh और मोहम्मद अली को मिक्स करके बनाया है। वाह, क्या बात है।
इसके बाद वो फिर से छह महीने के लिए गायब हो गए। Tiger Ali Singh वापस आए अगस्त 2 1998 के हीट पर एक नए रूप में। मैं कहूंगा ये एक anti American million dollar man का गिमिक था। यहाँ वो अपने नौकर Abu के साथ रिंग में आते और ऑडियंस मेंबर को बेहुदा हरकतें करने के लिए पैसे देते। ये एपिसोड ऑन एयर जाने से पहले वो रिंग में आए थे और एक अमेरिकन लेडी को डॉग फूड खाने के लिए 500 डॉलर ऑफर किए। क्या चल क्या रहा है? अगले दिन रॉ पर टाइगर ने प्रोमो कट करते हुए कहा कि अमेरिकन औरतों का कोई क्लास नहीं है, उन्हें बस एक चीज चाहिए और वो है पैसा, बाकी कुछ भी हो। उनका माइक वर्क डेफिनेटली इंप्रूव हो गया था। उन्होंने Abu को ऑडियंस में से एक औरत को सिलेक्ट करने के लिए कहा। Abu ने क्राउड में से एक मोटी औरत को रिंग में बुलाया और उन्हें अपना एक एक कपड़ा उतारने के लिए 500 डॉलर देने का वादा किया। भाई चल क्या रहा है यहाँ? ऑडियंस मेंबर्स के रिएक्शंस प्राइसलेस थे। एक पॉइंट के बाद Tiger Ali Singh ने रूल चेंज कर दिया और कहा कि अब कपड़े वापस पहनो और पैसे मिलेंगे। आज की तारीख में ऐसे सेगमेंट पर बड़ा बवाल होगा, मगर उस टाइम चल गया। जो भी हो, एक बात माननी होगी कि Tiger Ali Singh इस सेगमेंट में काफी एंटरटेनिंग थे। अगस्त 16 के हीट के एपिसोड पर फिर से Tiger Ali Singh आए और उन्होंने 500 डॉलर का चैलेंज अनाउंस किया कि जो भी कीड़े खाएगा उसे 500 डॉलर मिलेंगे। काश बूगी मैन उस वक्त ऑडियंस में होते, मगर वो थे नहीं। अगले दिन रॉ पर हद हो गई। Tiger Ali Singh ने अनाउंस किया कि जो भी Abu के तलवे चाटेगा उसे 500 डॉलर मिलेंगे। वैसे Abu दिन भर काम करता है और उसके पैर गंदे हैं। आह, बस हुआ, आगे नहीं बोलूंगा। सितंबर 5 के रॉ पर Tiger Ali Singh के साथ नए नौकर नजर आए। Abu की जगह अब Babu ने ले ली थी। क्या बात है। टाइगर ने कहा कि Babu पिछले 4 दिनों से सार्डिन मछली खा रहे हैं। क्राउड में से एक लड़की को स्टेज पर बुलाकर कहा गया कि अगर वो Babu को किस करे तो 600 डॉलर मिलेंगे। यक, लड़की ने ये टास्क किया, मगर बाद में undertaker और Kane रिंग में आए और Tiger Ali Singh और Babu दोनों को चोक स्लैम मिला। फिर कुछ एपिसोड गायब होने के बाद अक्टूबर 19 के रॉ के एपिसोड पर Tiger Ali Singh और Babu नजर आए और इस बार निशाने पर थी अमेरिकन्स की खाने की आदतें। यहाँ Babu एक सॉसेज पका रहा था और Babu का सॉसेज खाने के लिए 500 डॉलर का इनाम अनाउंस किया गया। हफ्ते दर हफ्ते ये सेगमेंट डबल मीनिंग वाले और ऑफेंसिव होते जा रहे थे, मगर भाई Attitude Era था, सब कुछ चलता था। एक लड़की ने ये चैलेंज कंप्लीट किया, मगर वहां गॉडफादर आ गए और उन्होंने कहा कि ये लड़की तो उनके साथ है और यही काम वो 500 डॉलर से भी कम पैसे में कर ही देती। इस सेगमेंट से नेक्स्ट वीक Godfather versus Tiger Ali Singh match set हुआ। नेक्स्ट वीक का इन दोनों का मैच डबल डिस्क्वालिफिकेशन रहा। बहुत ही खराब wrestling देखने मिली, इतनी कि क्राउड ने मैच के बीच में वेव करना शुरू कर दिया था। नवंबर 9 के रॉ पर मैच था Al Snow versus Tiger Ali Singh. यहाँ पहले तो टाइगर ने बाबू को रिंग में ढकेला, फिर डेबरा का इंटरफेरेंस भी हुआ और फाइनली टाइगर ने बुलडॉग देके स्नो को पिन करके ढाई मिनट का ये मैच जीत लिया। नवंबर 15 के संडे नाइट हीट पर मैच था Tiger Ali Singh versus Val Venis. फिर से ये ढाई मिनट का मैच था जिसे वीनस ने फिशरमैन सुपलेक्स से जीता। नवंबर 23 के रॉ पर Godfather versus Tiger Ali Singh के मैच में विलियम रीगल और वीनस दोनों ने इंटरफेयर कर दिया। अगले वीक रॉ पर टाइगर ने वीनस को रेसल किया और ये मैच भी नो कॉन्टेस्ट रहा। एंड में एकोलाइट्स ने आके टाइगर और बाबू दोनों को डिस्ट्रॉय कर दिया। गौरतलब है ये एकोलाइट्स का डेब्यू था। दिसंबर 6 के हीट पर एक अजीब मैच रखा गया, Luna and Giant Silva versus Babu और Tiger Ali Singh. भाई था क्या ये? ये मैच डबल काउंट आउट से एंड हुआ। वैसे यहाँ first time Tiger Ali Singh India का फ्लैग लेके रिंग में आए थे। दिसंबर 7 के रॉ पर स्टीव ब्लैकमैन ने Tiger Ali Singh को आसानी से हरा दिया। WWE का इंडिया नॉलेज इतना बेहुदा था कि टाइगर यहाँ पर इंडिया का फ्लैग उल्टा लेके आए थे। Not cool. अगले वीक रॉ पर Tiger Ali Singh जब रिंग की तरफ आ रहे थे तब अचानक से ब्रूड का म्यूजिक चलने लगा और पूरे अरीना में लाल लाइटिंग छा गई। ब्रूड ने उन्हें घेर लिया, लाइट्स ऑफ हो गए और जब लाइट्स वापस आए तो Tiger Ali Singh खून से लथपथ नीचे गिरे हुए थे। दिसंबर 20 के हीट के एपिसोड पर रैंडमली Tiger Ali Singh को एक्सपैक के अगेंस्ट यूरोपियन चैंपियनशिप के लिए टाइटल शॉट मिला। फिर से 2 मिनट का यह मैच आसानी से एक्सपैक ने जीत लिया। जनवरी 17 1999 को हीट पर एक हिस्टोरिक डेब्यू हुआ। इस रेसलर का नाम था गिलबर्ग। <laughs> ये गोल्डबर्ग का स्पूफ था। यहाँ एक मिनट में Tiger Ali Singh ने उन्हें हरा दिया। वैसे यहाँ शायद फर्स्ट टाइम वो पगड़ी पहने नजर आए थे। इसके एक महीने बाद फरवरी 14 1999 के हीट के मेन इवेंट में बिली गन ने आसानी से टाइगर को हराया। आप पैटर्न देख रहे हो, Tiger Ali Singh के सभी मैचेस दो ढाई मिनट से ऊपर नहीं चलते थे। मार्च 7 1999 के हीट पर Tiger Ali Singh ने usual anti American promo cut किया और जो भी अमेरिकन फ्लैग का इंसल्ट करेगा उसे 500 डॉलर का इनाम डिक्लेयर कर दिया, जिसे बढ़ाकर 2000 डॉलर किया गया। टाइगर ने ऑडियंस में बैठे कर्ट एंगल को रिंग में बुला लिया और एक घिनौने सेगमेंट में उन्होंने इंडिया के फ्लैग का डिसरिस्पेक्ट कर दिया। बाद में WWE ने इस सेगमेंट के लिए माफी भी मांगी थी। ये एक तरह से एंगल का डेब्यू था और उन्होंने टाइगर को सुप्लेक्स दे दिया। अगले वीक हीट पर Tiger Ali Singh ने जिम रॉस का मजाक उड़ाया और जो भी उनकी नकल करेगा उसे 500 डॉलर का इनाम डिक्लेयर किया। यहाँ रेसलर एड फरेरा रिंग में आ गए, मगर बाद में असली जेआर और स्टीव विलियम्स ने आके दोनों को पीट दिया। रैंडम सेगमेंट मार्च 28 को tag team invitational battle royal में Tiger Ali Singh नजर आए। इसमें बस एक ही इंटरेस्टिंग चीज हुई कि कमेंट्री पर बैठे ओवन हार्ट ने कहा कि Tiger Ali Singh एक पॉपुलर हिंदू परफॉर्मर है। भाई उन दिनों WWE के एशिया नॉलेज के बारे में जितना कम कहे उतना ही अच्छा है। अप्रैल 18 1999 के हीट पर Tiger Ali Singh ने प्रोमो कट करते हुए कहा कि लोग शायद सोचते होंगे कि वो टैक्सी चलाते होंगे, मगर नहीं, वो अमीर है। जो भी लड़की आके उनके पैरों को मसाज करेगी उसे 500 डॉलर मिलेंगे। यहाँ शॉन स्टेसियाक ने आके उन पर अटैक कर दिया और इसके बाद लगभग डेढ़ साल Tiger Ali Singh फिर से एक बार टीवी से गायब हो गए। अक्टूबर 23 2000 के रॉ पर एक रैंडम सेगमेंट में न्यूयॉर्क में Tiger Ali Singh और Lo Down मतलब डीलो ब्राउन और चैज की टीम साथ में खाना खाते नजर आए। नवंबर 13 के रॉ पर हमने देखा कि माइकल कोल Tiger Ali Singh और Lo Down का इंटरव्यू लेने के लिए रेडी हो रहे हैं, मगर तभी वहां से रॉक जाने लगे और माइकल कोल टाइगर को इग्नोर करके रॉक के पीछे चले गए। नेक्स्ट वीक रॉ पर फिर से एक रैंडम सेगमेंट में दिखाया गया कि सिक्योरिटी गार्ड ने Tiger Ali Singh और Lo Down को बिल्डिंग में एंट्री करने से रोका और भगा दिया। क्या चल क्या रहा है, इन सेगमेंट का कुछ मतलब नहीं था। अगले वीक रॉ पर मिक फॉली और डेबरा के सेगमेंट में Tiger Ali Singh और Lo Down आ गए। टाइगर ने कहा कि पिछले हफ्ते की तरह इस बार भी बिल्डिंग में एंट्री करते वक्त उन्हें रोका गया और उन्होंने मैच की मांग की। फॉली ने उन्हें स्टीव ब्लैकमैन के हार्डकोर टाइटल के लिए शॉट दे दिया। टाइगर ने सजेस्ट किया कि Lo Down को भी डडलीज के अगेंस्ट टैग टाइटल शॉट मिले, मगर फॉली ने मना कर दिया। हार्डकोर टाइटल मैच में Tiger Ali Singh आयरन शीक के थीम सॉन्ग में आए। अरे क्या है, यहाँ स्टीव ब्लैकमैन ने उन्हें आसानी से हरा दिया। साढ़े तीन मिनट का मैच था। इसके बाद कुछ हफ्तों तक Tiger Ali Singh Lo Down के मैनेजर बने नजर आए। जनवरी 22 2001 के रॉ पर Lo Down को डडलीज के खिलाफ टैग टाइटल शॉट मिला, जहां वो डिस्क्वालिफिकेशन से जीत गए। यहां यह दिखाया गया कि टाइगर ने सेलिब्रेट करना शुरू कर दिया, ये सोचकर कि उसके दोस्त चैंपियन बन गए हैं, मगर डडली बॉयज ने उन्हें टेबल पर थ्री डी दे दिया। ये इनका लास्ट टेलीवाइज्ड WWE अपीयरेंस था। इसके बाद Lo Down और Tiger Ali Singh को दूसरे एक wrestling promotion International Wrestling Association IWA में भेजा गया दूसरे देश प्यूर्टो रिको में। IWA में Tiger Ali Singh two time tag champion बने। दिसंबर 2001 में एक आउटडोर wrestling मैच में बारिश में रेसल करने से उन्होंने मना कर दिया, मगर प्रमोटर ने अल्टीमेटम दे दिया कि मैच कंप्लीट करो। यहाँ पैर फिसल कर वो रिंग में गिर गए और बेहोश हो गए। जब उन्होंने आंखें खोली, उन्होंने अपने आप को अकेले ड्रेसिंग रूम में पाया और वो डर गए। दरअसल पोर्टो रिको इस मामले में डेंजरस है। प्रमोटर की बात न मानने पर रेसलर ब्रूजर बॉडी को एक जमाने में मार दिया गया था, उनका कत्ल हुआ था। शायद उनके साथ भी वही होगा। इस डर से Tiger Ali Singh ने इमीडिएटली एयरपोर्ट से Canada के लिए फ्लाइट पकड़ी। कुछ महीनों बाद WWE ने उन्हें रिलीज कर दिया। इसके बाद Tiger Ali Singh ने WWE पर सेवन मिलियन डॉलर्स का मुकदमा ठोक दिया। यही एक कारण है कि आज कोई उनका जिक्र भी नहीं करता। उन्होंने इस लॉ सूट में कहा कि उनकी करियर एंडिंग इंजरी का कारण उन्हें बारिश में रेसल करने पर मजबूर करना था। उन्होंने ये भी कहा कि WWE के बाकी रेसलर्स उन्हें टैक्सी ड्राइवर करके बुलाते थे। उनके और भी इंसल्ट्स किए गए, जहां 1999 में उनके दफ्तर में कचरा डाला गया। WWE के वकील जेरी मैकडेविट ने कहा कि क्योंकि टाइगर की इंजरीज दूसरे wrestling प्रमोशन और दूसरे देश में हुई थी, इसके लिए WWE जिम्मेदार नहीं है और इंजर होने पर WWE उनका कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर सकता है। अपने इंजरीज से रिकवर होके 2008 में Tiger Ali Singh एक नए नाम मिक हंस के साथ wrestling में वापस आए, जापान में हसल नाम के प्रमोशन में। यहाँ अपने पिता Tiger Jeet Singh के साथ उन्होंने टैग टीम की। जून 2010 में MPW wrestling में उन्होंने एक बैटल रॉयल भी जीता। सितंबर 2011 में SCW में दाईवारी के साथ उन्होंने एक मैच में टैग टीम की। जुलाई 2013 में टाइगर फेस्ट नाम के इवेंट में उन्होंने और हैरी स्मिथ ने हैंडीकैप मैच में बिग डैडी वी, राइनो और डार्को को हरा दिया। जुलाई 2014 में टाइगर फेस्ट नाम के एक और इवेंट में सिंह एंड राइनो का मैच नो कॉन्टेस्ट रहा, जिसे और एक मैच हुआ जिसमें सिंह, डेवी बॉय स्मिथ जूनियर और संजय दत्त ने राइनो, सोआ अमीन और स्टीव कोरिनो को best of two out of three falls match, falls count anywhere match में हरा दिया। यही उनका लास्ट रिपोर्टेड मैच है। Tiger Ali Singh का करियर एक अनफुलफिल्ड पोटेंशियल रहा है। जिस ताम झाम से उन्हें WWE लाया गया वो कभी उसको जस्टिस नहीं कर पाए। शायद शुरुआती दिनों में उनकी लिमिटेड wrestling एबिलिटी से उनके मैचेस भी बस 2-3 मिनट के होते थे।
हाँ, प्रोमोज वो ज़रूर बहुत ही अच्छे कट करते थे। जो भी हो, हम आज भी Tiger Ali Singh को first Indian origin W W E wrestler के रूप में याद करते हैं। तो ये थी कहानी Tiger Ali Singh की। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए और ऐसे ही कंटेंट के लिए आप चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले हफ्ते एक और कहानी के साथ। देखते रहिए Wrestling Stories.